हेलो दोस्तो आप सभी का स्वागत टेक मशिन की फिर से एक न्यू वीडियो में दोस्तो आप सभी को हम आज की इस वीडियो में बताएंगे फेक्टरी में टावर फैन को कैसे बनाया जाता हैं जो कि एक automatic fan होता हैं जिसे हम remote से control भी करते हैं लेकिन दोस्तों क्या आपने कभी सोचा है कि factory में टाउर फैंस को कैसे बनाया जाता होगा तो इसकी manufacturing को देखने से पहले अगर आप channel पर नहीं हो तो channel को subscribe कर दे जिससे ऐसी ही amazing और interested वीडियो की notification आप तक सबसे पहले पहुंच स तो दोस्तों tower fence को बनाने के लिए सबसे पहले इसका design तयार किया जाता है वह उसके आधार पर work शुरू किया जाता है अब इसमें उप्योग में लिये जाने वाले सामान को लिया जाता है जिसमें plastic, metal, electronic components शामिल किये जाते हैं अब prototyping की प्रतिया शुरू की जाती हैं जिसमें computer design, software को यूज किया जाता है नेक्स्ट प्रोसेस में fan के parts को सही तरीके से mold किया जाता हैं फिर इन्हें assembling line पर जोड़ा जाता हैं अब motor switches वो wires को जोड़ा जाता हैं नेक्स्ट प्रोसेस में fan की checking वे जाच परताल की जाती हैं चेकिंग में सब कुछ सही पाई जाने पर इन्हें packaging का market में selling के लिए भेज दिया जाता हैं तो दोस्तो पेक्टर में इस तरह से tower fence को बनाया जाता हैं उमिद करता हूं आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी थैंक्स पर वचिंग इस वीडियो करता हैं